Hello friends, welcome to stock market tricks. Once again इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक कंपनी के बारे में जिसमें कि बहुत अच्छा एक चार्ट पैटर्न बन रहा है जो कि एक टेक्निकल एनालिसिस में आता है और जिसको कि बोलते हैं हम लोग फ्लैग पैटर्न, ठीक है। तो उस कंपनी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे एंड उस कंपनी में हमें कहाँ पे बाई करना चाहिए, क्या स्टॉप लॉस रखना चाहिए, क्या रिस्क टू रिवार्ड रेशियो रहेगा। सो, इन सभी टॉपिक पे हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। सो गाइज बने रहिए वीडियो के साथ, और अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पे मार्केट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें मिलती है, टूल्स, इंडिकेटर्स, एंड हमारी वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे भी आपको फ्री में बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है गाइज। तो टॉपिक पे हम लोग बात करते हैं और ये कंपनी है LIC housing finance, LIC housing finance, ठीक है। तो ये मैंने डेली जो है टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन किया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ से हम लोग जो भी टाइम फ्रेम आपको सिलेक्ट करना होता है यहाँ से हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एनालिसिस की क्या एक विधि होती है, क्या एक तरीका होता है। सबसे पहले हमें एक लंबे, एक जो बड़ा सा टाइम फ्रेम होता है उस पर हम लोग चार्ट ओपन करते हैं और ये देखते हैं कि उसमें क्या एक चार्ट पैटर्न बन रहा है, ठीक है। तो अभी अगर हम इसकी एनालिसिस करें तो हमें यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, ट्रेंड लाइन बन रहा है। मैंने यहाँ पे आप देखिए इस एक कैंडल के विक से लेके और इस जो अभी लेटेस्ट एक वीक पहले ही बना है ये, यहाँ पे मैंने ड्रॉ करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, ठीक है। और ऊपर की साइड से अगर हम ट्रेंड लाइन की बात करें तो ये जो है इसका एक मेजर ट्रेंड लाइन, मतलब मेजर सप्लाई जोन इसका जो है आ रहा है, ठीक है। पहला तो ये बना था, एक हायर हाइज बना था, और ये जो दूसरा बना था, तो इस दोनों को लेते हुए, इस वीक को लेते हुए मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ है, क्योंकि ये हमें एक सप्लाई जोन बताता है और ये हमें क्या बताता है, ये हमें अब डिमांड जोन बताएगा। नीचे से हमें एक डिमांड जोन बताएगा एंड ऊपर से ये सप्लाई जोन बताएगा, ठीक है। और ये तो हमारा एक हो गया मेजर वाला सप्लाई जोन, और ये जो लेटेस्ट आ रहा है सप्लाई जोन, ठीक है, ये पहले यहाँ तक आ गया था LIC housing finance, और फिर से ये जो है लोअर लोज बनाते हुए फिर जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लोअर लोज बनाया, फिर लोअर हाइज बनाया, और फिर ये अगर हम इस दोनों विक्स को मिलाकर बना दिए तो ये एक सप्लाई जोन इस एरिया के आसपास, अगर हम इस एरिया की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो एक एरिया हमारे पास आ रहा है, ये हमारे पास एक, ये क्या बन रहा है, ये हमारा एक सप्लाई जोन बन रहा है। तो यहाँ पे हम लोग इसको सप्लाई जोन जो कि आने वाला है ये ये बन रहा है, ठीक है। तो कभी भी जो मार्केट एक्ट करती है, कभी भी जो मार्केट एक्ट करती है वो कैसे काम करती है, सप्लाई जोन के आसपास से आके गिरती है और डिमांड जोन के आसपास से हम लोग उसको क्या करते हैं, बाई करते हैं, और एक जो हमारा टारगेट रहता है उस नियर सप्लाई जोन के आसपास रहता है, ठीक है।
तो अगर आप स्विंग में ट्रेडिंग करते हैं तो आपके लिए यहाँ पे एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी हो सकती है। वो कैसे? देखिए डेली में तो अभी हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। डेली में हमें बस इतना दिखाई दे रहा है कि ट्रेंड लाइन पे लाई कर रहा है। दूसरा कि एक जो इसका एक रेजिस्टेंस जोन है ये 296 के आसपास हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। 296 इसीलिए क्योंकि आप देख लीजिए यहाँ पे कि जब मार्केट जो LIC HOUSING FINANCE है जब ये ऊपर जाती है तो पहले यहाँ पे गई थी, ठीक है, पहले यहाँ पे गई थी और सबसे पहले गिरी थी, यहाँ से फॉल हुई थी एंड अगेन यहाँ पे इसने आके रिट्रेस किया, देन ये फिर से नीचे की तरफ गई, फिर से अगेन यहाँ पे रिट्रेस किया, फिर से इसके आसपास रिट्रेस किया, देन यहाँ पे तीसरी बार यहाँ पे रिट्रेस एंड अगेन ये जो है अपने डिमांड जोन मतलब ये ट्रेंड लाइन के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। तो अभी यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि हमें यहाँ पे कहाँ कहाँ पे बाई करना चाहिए या फिर कहाँ किस एरिया में हम बाई कर सकते हैं। मैंने ये डेली का टाइम फ्रेम खोला हुआ है। अब हम इसको थोड़ा सा और एक हल्के छोटे टाइम फ्रेम में लेके जाएंगे जो कि है हमारा आवरली में। तो आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पे आवरली का टाइम फ्रेम ओपन कर दिया है और अगर हम यहाँ पे चार्ट पैटर्न्स की बात करें तो यहाँ पे हमें एक फ्लैग पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। इसका देखिए फ्लैग पैटर्न में क्या होता है, एक पोल होता है, ठीक है, और एक फ्लैग जैसा पैटर्न स्टॉक में बनता हुआ नज़र आता है हमें। तो हम इस तरीके से भी इसको बना सकते हैं या फिर जैसे मैंने बनाया हुआ था वैसे भी बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी क्या हुआ इसमें कि ये फ्लैग पैटर्न बना रहा था और फ्लैग पैटर्न का इसने इस ग्रीन कैंडल ने ब्रेकआउट दे दिया, ठीक है। ये ब्रेक ग्रीन कैंडल जो है इसने इसका ब्रेकआउट दे दिया। तो ब्रेकआउट देने के बाद ये कंसोलिडेट कर रहा है इस एरिया में। अगर हम इस एरिया पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करें तो आप देखेंगे कि इससे पहले जो ये एरिया है, ठीक है, ये रजिस्ट कर रहा था। रजिस्ट मतलब रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था। आप देखेंगे कि ये जो एरिया है एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, ठीक है। ये रेजिस्टेंस हुआ, ये रेजिस्टेंस हुआ, ये सारे कुछ जो लाइंस जो बने हुए हैं, लाइंस बने हुए हैं और जो कैंडल्स बने हुए हैं, ये ठीक अपने एक रेजिस्टेंस एरिया के आसपास आके ही नीचे की तरफ गिरा है। अब देखने वाली बात यहाँ पे ये है कि हमारे पास एक फ्लैग पैटर्न है और एक हमारा एक रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक है, और हमारा फ्लैग का जो है पैटर्न का यहाँ पे ब्रेकआउट भी हो चुका है। तो अगर LIC HOUSING FINANCE को नीचे जाना है तो वो जो है पहले कहाँ तक बाउंस कर सकती है और कहाँ से फिर नीचे आ सकती है, ठीक है, और हमें कहाँ पे एक स्टॉप लॉस लेके अगर हम इसको बाई करें तो बाई कर सकते हैं या फिर क्या है। तो इसमें आप लोग को क्या करना है, अभी जो इसका करेंट रेट चल रहा है टू एट्टी रुपीज़ चल रहा है, ठीक है। टू एट्टी रुपीज़ पे आप देखेंगे टू एट्टी पॉइंट फोर्टी पे ये क्लोज हुआ है। तो फ्लैग में पैटर्न का जो एक टारगेट होता है, जो इसका पोल होता है, हम उसको एक टारगेट मानते हैं। लेकिन हम ये देख रहे हैं यहाँ पे कि इसका जो ये एरिया है, ये आवरली में जो इसका एक सप्लाई जोन है, इस कहीं एरिया में बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे अभी कि हमें जो है इस एरिया के आसपास सप्लाई जोन बहुत अच्छी तरीके से दिखता हुआ यहाँ पे जो है नज़र आ सकता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हमको यहाँ पे क्या करना है कि हमें बाई करना है एट द करंट लेवल, मतलब टू एट्टी रुपीज़ या फिर थोड़ा सा नीचे जाता है तो इस एरिया में टू सेवेंटी एट, टू सिक्सटी के आसपास। और जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा कहाँ पे रहेगा जी, जब हम स्टॉप लॉस की बात करते हैं तो एक बार देख लेते हैं कि हमारा जो स्टॉप लॉस है हम लोग कहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो इसके जो नीचे वाला जो स्विंग होगा, जो इसके इस एरिया के जो नीचे वाला स्विंग होगा, आप देखिए यहाँ पे स्विंग बनाया था, ये कैंडल देखिए, इस कैंडल का विक देखिए, ठीक है, इस कैंडल का विक देखिए, स्विंग यहाँ पे बन रहा है इसके आसपास। तो 270 के आसपास हमें एक यहाँ पे स्टॉप लॉस लेना है 270 पे, और हम यहाँ पे इसमें एंट्री कर सकते हैं एट द करंट लेवल. और हमारा जो टारगेट रहेगा नियर 300 रहेगा, ठीक है, नियर 300 रहेगा। वैसे यहाँ पे फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हो चुका है अभी, जो LIC HOUSING FINANCE है कंसोलिडेट कर रहा है, बहुत अच्छा एक पैटर्न होता है फ्लैग पैटर्न, और यहाँ पे हम लोग बाई कर सकते हैं स्विंग के लिए। और हमारा जो यहाँ पे टारगेट है 15 से 20 पॉइंट का रहेगा, ठीक है, with a stop loss of ten rupees, ten rupees के आसपास का स्टॉप लॉस रखेंगे। आपको अगर स्टॉप लॉस बढ़ाना है तो आप यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन के आसपास भी अपना इंक्रीज कर सकते हो जी, ठीक है। सो, आप जो है इसमें बाई करके चल सकते हो। ओके गाइस, तो आज के लिए मेरा ये एनालिसिस रहा, ठीक है। तो ये मेरी एनालिसिस है, मेरी स्किल है। अगर आपको ये अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको बहुत अच्छी कंटेंट जो है इस चैनल पे मिलती है। और फिर आगे फर्दर हम बात करेंगे अगले जो भी टेक्निकल इंडिकेटर्स है या फिर कुछ अलग चार्ट्स होगा या फिर जो भी रहेगा। आप अगर आपके कुछ भी डाउट्स रहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर वहाँ पे भी बातें कर सकते हैं लाइव में, या फिर कभी भी कोई भी क्वेश्चंस आप हमारे ग्रुप में जो हमारी कम्युनिटी है वहाँ पे पूछ सकते हैं और आपके जो भी क्वेश्चंस रहेंगे वहाँ पे सॉल्व किए जाएंगे, ठीक है गाइस। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और फिर हम लोग फर्दर बात करेंगे जो भी आपके कमेंट्स रहेंगे उस पर। ओके।